Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो ये संडे का टाइम था और मैं यहाँ कर रही थी अपने जो है सुबह की साफ़ सफाई और पहले ही लग गई थी। मुझे कुछ है ना ब्रेकफास्ट वगैरह नहीं बनाना था क्योंकि छुट्टी थी। तो फिर महीने में एक या दो बार तो थोड़ा सा लगता है ना कि बाहर से कुछ नाश्ता ही आ जाए। हालांकि देखो बहुत ज़्यादा फ़र्क तो नहीं पड़ता, लेकिन कभी कभार ऐसा लगता है कि एक बार तो बाहर से है ना हाँ, हो ही जाए नाश्ता वगैरह। तो बस ये चले गए थे सुबह का कुछ नाश्ता वगैरह लेने, तो मैंने सोचा कि जब तक मैं कर देती हूँ अपने घर की क्लीनिंग, क्योंकि है ना देखिए मेड नहीं है तो मैं ना फिर फटाफट से काम में लग जाती हूँ। क्योंकि जब आपके घर में हेल्पर होती है ना तो हेल्पर के आप भरोसे थोड़ा सा इंतज़ार करने बैठ ही जाते हैं, लेकिन जब हमें खुद करना होता है ना तो वो आ, काम ना सुपर फास्ट तरीके से होता है। क्योंकि अब आप बैठोगे नहीं, आपको काम दिखेगा तो आप झटपट है ना काम करने लग जाओगे। तो बस यहाँ मेरे साथ ऐसा ही था, ये बच्चे जैसे ही उठे तो मैं है ना सारे बिस्तर वगैरह और सारी क्लीनिंग कर दिया था। और जो मैंने रात के बर्तन वगैरह जो वॉश किए थे उनको भी मैं अरेंज करके रख दूँगी, क्योंकि जब तक ये अपना जो है नाश्ता पानी वगैरह कुछ ले करके आएंगे तब तक मैं अपने आधे काम ना निपटा चुकी होंगी। तो ऐसा लगता है ना कि चलो अब कुछ नहीं करना है, तो एक नाश्ता भी बहुत बड़ी चीज़ होती है कि हमारा इतना टाइम बच रहा है तो हम जब तक कुछ और कर लेते हैं। तो यहाँ मैं है ना हस्बैंड के लिए मैंगो शेक बना रही थी, क्योंकि वो नाश्ता जो मैं मंगा रही हूँ ना बेड़ियाँ, वो मेरा तो बहुत फेवरेट है, मेरी बेटी का बड़ा फेवरेट है, लेकिन मेरे हस्बैंड है ना ऐसा खाना बहुत कम पसंद करते हैं, खाते हैं बट सुबह उनको बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं लगता है कि इतनी हैवी चीज़ खाई जाए। तो बस वो अपना फ़ुटबॉल वगैरह खेल कर आए थे, तो मैंने उनके लिए ना ये आमरस निकाला और ये बड़ा ही गाढ़ा गाढ़ा निकल गया था, क्योंकि वो है ना दूध मिक्स करने के लिए मना कर देते हैं और बिना मिल्क के है ना फिर इतना गाढ़ा निकल रहा था। तो फिर मैंने है ना इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड किया। तो एक छोटी सी मेरे पास कांच की ग्लासी है, उसमें मैं ना विशु के लिए कर रही थी, तो वो भी नहीं लेता वो इतना। फिर मैंने इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड किया और then फिर से इसको <laughs> ग्राइंड किया, क्योंकि मैंने कहा अब ये पीने लायक नहीं, खाने वाला हो गया था। तो थोड़ा सा दूध ऐड करने से उसका टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। मुझे तो बिल्कुल है ना इतना थिक पसंद भी नहीं है। तो बस उनके लिए निकालने के बाद हमारा जो नाश्ता पानी था ना वो मैंने किया, क्योंकि आ, हमारा जो आमरस वगैरह है ना वो तो बस यही खाने वाले थे। हम लोगों को तो ये जो बेड़ियाँ हैं, आलू की सब्ज़ी है ना, ये ज़्यादा पसंद है। साथ में जलेबी भी अच्छी लगती है, लेकिन ये इस बार है ना जलेबी नहीं लेकर के आए थे। लेकिन बेड़ियाँ अरु और मैंने और विशु ने खाई थी। तो अपने नाश्ता करने के बाद मैं आ गई थी अपना जो है कपड़े वगैरह वॉश करने डालने के लिए, क्योंकि मेरे को अभी करने थे कुछ काम। तो मैंने है ना पहले वॉशिंग मशीन लगाई कि अपने कपड़े जो है वॉश होते रहेंगे, क्योंकि घर के कुछ कामों में ना हम लोग भूल जाते हैं। तो यहाँ मेरा पिलो मैंने वॉश किया था, तो इसे दो से तीन दिन लगते हैं इसको सुखाने करने के लिए, तो मैं इसको है ना काफ़ी दिन तक धूप लगाती हूँ। तो यहाँ मैं ले रही थी अपने हस्बैंड की हेल्प। मैंने आपसे इससे पहले वीडियो शेयर किया था कि मैंने लाइटिंग वगैरह लगाई थी। तो अभी तो कुछ ना कुछ काम बाकी है और मैं कुछ ना कुछ करती रहूँगी इसमें अपने किचन में, जैसे बहुत ज़्यादा भी नहीं लेकिन जितना कर रही हूँ वो आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ कुछ मेरे पास है ना शीशे की रैक थी, तो मैं और तीन मेरे पास कॉर्नर थे जिसमें से कि मुझे दो यूज़ करने थे बट वो नहीं हुए। तो टाइलों के ऊपर ना ड्रिल मशीन चलाने के लिए ना पता नहीं उसे क्या बोलते हैं, वो कील रहता है, तो वो नहीं था, तो हस्बैंड लेने चले गए थे। तो इससे पहले मैंने कर लिया था झाड़ू पोछा, क्योंकि जब तक वो लेकर आएंगे अब तब तक मैं वेट तो कर नहीं सकती थी। हालांकि तब गंदगी होती लेकिन वो फिर एक पर्टिकुलर एक जगह पर रहती, पूरे घर में नहीं होती। तो मैंने फटाफट से ना पहले किया पूरे घर में झाड़ू कि अभी थोड़ा सा है ना अपना काम निपटा लिया जाए जब तक ये आएंगे, क्योंकि फिर अकेले तो हस्बैंड नहीं करने वाले थे, वो काम भी है ना मुझे ही साथ में करना पड़ता, लगना पड़ता। कुछ चीज़ें मैंने बताई हैं कि किचन में कहाँ क्या-क्या लगना है। और यहाँ अभी गर्मी है ना एकदम से बढ़ चुकी है, हवा चलती है लेकिन फिर भी है ना ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा बारिश होने से पहले की जो गर्मी रहती है ना, बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है। तो ऐसी गर्मी में मन तो नहीं करता, लेकिन इतना है कि आपको अपना घर अगर क्लीन करना है, साफ़ सुथरा रखना है, तो थोड़ा तो ये सब सहन करना पड़ता है। और साथ में मेरा जो है बेटा चलता रहता है मेरे आगे पीछे। तो बस मैं यहाँ अपना झाड़ू पोछा करने के बाद नहा कर आ गई थी। तो मैं बनाने लगी थी बैंगन का भरता। तो मैंने बैंगन सबसे पहले रखे क्योंकि उसको भुनने में थोड़ा सा टाइम लगता। तो अब जब से ये मैंने अपना शीशे का जो रैक लगवाने के लिए रखा है ना, वो ऊपर ही रखा है, तो इसके चक्कर में मेरे है ना बर्तन रह गए थे धोने के लिए, तो वो तो एक साइड पर है जब तक मैं अपने और दूसरे काम निपटा रही थी। अच्छा, यहाँ ना आलू बैंगन का भरता नहीं खाती, तो उसके लिए ना आलू की सब्ज़ी मैं बना रही थी। अभी रिसेंटली ही उसको बड़ा है ना शौक़ चढ़ा है आलू की सब्ज़ी का, और उसकी नानी बनाती हैं तो उसको ना वो वाला पसंद है टेस्ट। बट यह है कि ये ना जीरे में फ्राई जैसे करते हैं, जीरा ही डलता है और थोड़ा बहुत जो मसाला रहता है। ये वो वाले आलू रहते हैं जो हम लोग ज़्यादातर सफ़र में ले जाते हैं पूड़ियों के साथ में, तो ये वो वाले आलू अरु को पसंद है। तो बस उसकी तैयारी कर रही थी। और बा, बाकी मेरा बैंगन का भरता था, तो उसके लिए मैंने प्याज और टमाटर जो थे टमाटर जो थे वो मैं उसको ले लिया था।
तो उसमें बैंगन के भरते में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, जो टाइम लग रहा था भुनने में वो अलग अपना भुनता रहता है, उसको अलट पलट करती रहती हूँ, साथ में प्याज अपनी भुनती रहेगी। यहाँ मैं जो आलू के लिए मसाले ले रही हूँ ना, वो एक साथ में मिक्स कर लेती हूँ। मतलब बहुत ज़्यादा क्या होता है ना कि आलू कभी कम हो और मैं चम्मच भर के कोई मसाला डाल दूँ तो इसलिए पहले मैं एक कटोरी में ले लेती हूँ, जिससे कि मुझे अंदाज़ा रहे कि मिर्च बहुत ज़्यादा ना हो। तो इस वजह से एक कटोरी में मैंने ले लिया था और एक साइड पे ये कर रही थी। यहाँ क्या था कि पहले हम लोगों ने सोचा कि पहले लंच कर लेते हैं, देन उसके बाद ये काम करेंगे, क्योंकि इस काम में भी जो मैं किचन में रैक वगैरह लगवा रही थी शीशे की, उसमें भी टाइम लगना था और फिर बहुत ज़्यादा गंदगी फैल जाती मिट्टी मिट्टी हो जाता पूरा घर। तो इस वजह से पहले है ना मैंने अपना खाने पीने का काम किया कि इनको ख़त्म करते हैं। नहीं तो फिर धूल मिट्टी में मैं काम करती और फिर उसके बाद खाना बनाती तो फिर वो बहुत गंदा लगता क्योंकि प्रॉपर एक बार में तो साफ़ होना नहीं था पूरा स्लैब। तो इससे पहले हम लोगों ने है ना खाने का प्लान किया कि और मेरे हस्बैंड ने तो सुबह अपना जो है ब्रेकफास्ट बस वही किया था तो ऑब्वियस सी बात थी कि भूख बहुत तेज़ लगी हुई थी। तो यहाँ पहले बैंगन का भरता ही तैयार किया। तो यहाँ जो मैं बैंगन भूनी थी ना तो इसका जो हल्का हल्का सा छिलका रहता है ना, मैं कहीं कहीं थोड़ा थोड़ा ना छोड़ देती हूँ क्योंकि जो वो जले जले की जो आती है ना टेस्ट आता है, वो बहुत अच्छा लगता है छिलके का थोड़ा थोड़ा सा। और पता है, काफ़ी सारे लोग ना जो बैंगन भूनते हैं ना तो उसका छिलका खाते भी हैं। मैंने देखा भी है और सुना भी है क्योंकि लोगों को ना काफ़ी अच्छा लगता है। मैंने कभी ट्राई नहीं किया, मैंने कभी नहीं खा के देखा क्योंकि <laughs> मुझे उतना ज़्यादा पसंद भी नहीं है। काफ़ी सारे लोग कच्चा बैंगन भी खा लेते हैं, बट मैं नहीं खाती हूँ। तो यहाँ बस मेरी दोनों ही सब्जियाँ रेडी हो गई थी और बस मैं बना ले रही हूँ रोटियाँ। और बस यहाँ पे थोड़ा बहुत जो हमारा तो भेड़िया से ना इतना ज़्यादा पेट फुल हो चुका था तो बस अभी हस्बैंड का था तो फटाफट पहले उनके लिए है ना खाना पीना लगाया मैंने। तो बस दोनों की थालियाँ रेडी हो गई थी। आमरस मैंने है ना अरु को दे दिया था खाने के लिए रोटी और वो है ना दोनों खा लेती है जिससे भी उसको मन करेगा। तो बस अपने खाना पीना सब करने के बाद अब बारी थी मेरे किचन को क्लीन करने की और अभी भी मेरा जो है ऑयल का और स्पाइस जार वगैरह सब कुछ उलट पुलट रखे थे क्योंकि ऊपर इधर उधर है ना सब जगह सामान बिखर गया था काम करने के चक्कर में वो उस टाइम तक तो हुआ नहीं। पहले तो यही सोच लिया कि चलो फिर खाने का ही कर लेते हैं, लेकिन गैस को मैं प्रॉपर क्लीन कर रही थी, ऑयल वगैरह के दाग थे, अभी धूल मिट्टी उड़नी थी, फिर वो उसके ऊपर चिपकती। तो पहले अच्छा है कि मैं अपने जो है ये सारे काम कर लेती। तो बस यहाँ पे ये देखिए जो शीशे की रैक है ना, उसको ये वाला ड्रिल करना था, पेंच वगैरह लगाने करने थे तो उसका निशान वगैरह ये लगा रहे थे और ये काम यही कर सकते थे। तो मैं कब से इनके ऊपर डिपेंड थी कि कब वीकेंड होगा और मैं इनसे ये काम करवाऊँगी। तो बस जो भी घर में कुछ भी काम रहता है ना वो सिर्फ़ मैं ही सोचती हूँ कि मुझे क्या करवाना है, ये सिर्फ़ करके देते हैं मुझे। ये इतना दिमाग नहीं चलाते कि घर में तुम्हें मतलब क्या अच्छा लगेगा, क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये सब सिर्फ़ मैं डिसाइड करती हूँ। और अभी आपने देखे मेरे बर्तन कितने ढेर लग गया था, क्योंकि मैंने सुबह से किया ही नहीं, उधर स्पेस नहीं था, टोकरी हटा नहीं सकती थी वहाँ से। तो ये पूरा यहाँ से बड़ा रैक लग गया था। हम पहले सोच रहे थे कि इसको है ना कटवा लेंगे तो आधा लगवाएंगे। तो फिर लगा कि इसको कटवाने का ना कोई फ़ायदा नहीं है। फिर थोड़ा सा ना मेरा टाइम और आगे चला जाता तो बेटर है कि मैंने उसको पूरा लगवा लिया और थोड़ा सा ना नीचे लगवाया कि बोतल वगैरह, साइज़ वगैरह सब मैंने ना चेक कर लिया था कि मुझे कितने साइज़ पे लगाना है जिससे कि कुछ कुछ चीज़ें आ पाएँ। ऐसा ना हो कि बिल्कुल ऊपर की रैक से बिल्कुल चिपका के या वैसा कर दूँ कि थोड़ा सा ही गैप रहे और छोटी छोटी शीशियाँ ही आ पाएँ तो मैंने थोड़ा सा बड़ा रखा था उसको। तो आप देख सकते हैं एक कॉर्नर लग गया था, मुझे इस कोने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी सामान रखने करने के लिए। तो अब बारी आ गई थी हमारे ढेर सारे बर्तनों को करने की। तो अब मैं पहले कर लूँगी अपने बर्तनों को साफ़ और यहाँ जो आधा काम हो गया था ये तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात थी कि मेरी किचन में ना एक और छोटा सा काम हो गया था और अभी ये सब चल रहा है जैसे जैसे चीज़ें रहेंगी तो मैं उसको भी है ना ऑर्गेनाइज़ करूँगी और आप मेरे vlogs में देखते ही जाएंगे कि मैंने और क्या क्या अपने इस रैक पे रखा है या मैंने किस तरीके से सजाया किया है इसको। थोड़ा सा टाइम तो मुझे इसमें हो गया था आ, करते करते थोड़ा सा इजी लगता है कि काम छोटा सा ही काम है, ड्रिलिंग करना है, लेकिन उसके लिए भी ना पूरा दिन लग गया। पूरा दिन मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इसका जो जैसे मैंने बोला ड्रिल करने के लिए जो कील रहती है ना वो इनको सर्च करनी पड़ी, बाहर जाके लेकर के आना पड़ा। तो बस धीरे धीरे शाम हो गई थी और बस मैंने जैसे ही बर्तन किए तो उसके बाद चाय का टाइम हो गया था। चाय से पहले मैं देने लगी थी अपने बेटे को जो है दूध और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था, बस ये था कि छुट्टी का दिन था ना तो बस ये लोग भी अपना शाम को ज़्यादा सोए नहीं और जल्दी उठ गए। तो बस यहीं पे मैं अपने वीडियो का भी एंड करती हूँ। मेरा वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।